उत्तरप्रदेश के मेनपूरी में चेकिंग के दोरान पुलिस ने एक महिला के पास से तमंचा बरामत किया है और इसका वीडियो सोसल मीडिया पर काफी तेजी से वाइरल हो रहा है और पुलिस आरोपी सिक्षीका के खिलाफ मामला दर्ज करके उसे जेल भेज दिया है बदा दे कि यह मामला मेनपूरी के कोतवाली छेतर जेल के चोराहे का है जहां किसी ने पुलिस को सूचना दी थी कि एक महिला तमंचा लेकर जा रही है इसके बाद पुलिस उस महिला के पास पहुची और महिला कॉंस्टेबल ने उसकी तलासी ली तो उसके जिन से तमंचा बरामत हुआ और यह देखकर पुलिस कर्मियों के भी खोस उड़ गए वहीं आसपास के लोगों ने इस घटना का वीडियो बना लिया और उसके बाद उसे सोसल मीडिया पर पोश्ट कर दिया वहीं पूचताच के दौरान सिख्छी का पहले तो नानुकूर करती रही और जब महिला कॉंस्टेबल ने इस महिला की तलासी ली तो उसके जिन से 315 बोर का एक तमंचा बरामत हुआ निकालो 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 तमंचा ले चलो ले चलो ले चलो पाटी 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 अच्छी के लिए कुब्रा पोस्ट हिंदी को सब्सक्राइब करें और alerts के लिए bell icon पर click करें और हाँ दोस्तों साथ ही हमारे videos को like और share करना ना भूलिए